तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए, pensioners के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दोस्तों आज की तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, सबसे पहला अपडेट हम बात करेंगे आज Equal MSP पर आज एक बार फिर से कोर्ट की सुनवाई है। और दूसरा दोस्तों हम अपडेट की बात करेंगे जहां पे MNS को लेकर जो है एक इम्पॉर्टेंट अपडेट आ रहा है, जहां MNS को भी जो है जो उनकी Equal MSP जो है दस हज़ार आठ सौ है, साथ ही साथ दोस्तों जो उनको पूर्व सैनिक का दर्जा देने की बात की जा रही है। और pensioners की पेंशन जो है, जो हाई कोर्ट का ऑर्डर आया हुआ है उसमें pensioners की पेंशन को लेकर जो टाइमली पेंशन पेमेंट को लेकर एक नया अपडेट है। और फाइनली दोस्तों वन रैंक वन पेंशन पर जो है <clears throat> जो फाइनल किश्त है फरवरी लास्ट मंथ है जिसके अंदर करना आ, उसकी पेमेंट होनी चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। <clears throat> Equal MSP दोस्तों आज फिर से हम लोग जो है Equal MSP के बहुत इंपॉर्टेंट जो है डे है आज, और ये छः तारीख को आपको पता है एक special बेंच बैठनी थी और छः तारीख को जो है Equal MSP की सुनवाई नहीं हो पाई थी। दोस्तों आज एक बार फिर से जो है special बेंच जो पिछली बार बैठना था, आज फिर से जो है special बेंच के सामने जो है कोर्ट की सुनवाई होगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि सारा कुछ मामला तय है। वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन की तरफ से जितनी भी सुनवाई थी, जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे, वो सब के सब दिए जा चुके हैं। आज का जो है फिर से एक बार जो है सरकारी वकील ने जो है अपने आर्ग्यूमेंट पेश करने हैं। और पॉजिटिव ये है क्योंकि ये वाला जो डेट है वो बहुत जल्दी दिया गया है, तो इससे लग रहा है कि कोर्ट की तरफ से भी जो है सीरियस है कोर्ट की, जल्द से जल्द इन चीज़ को जो है इसको Equal MSP के केस को जो है फाइनल किया जाए। तो आज जो टाइम भी दिया गया वो भी जो है एक बजे से पहले का दिया गया है। तो दोस्तों आज पूरे चांसेस है कि आज Equal MSP पर फैसला होगा और Equal MSP पर जो है <clears throat> पूर्व सैनिकों को पंद्रह हज़ार पाँच सौ का जो है फैसला जो है उनके पक्ष में आएगा। ये डेट जल्दी देने का मतलब यही है कि जल्द से जल्द इसका जो है फैसला हो सके। बाकी दोस्तों जैसे इसके ऊपर फैसला आता है, जैसे ही इसके ऊपर जो अपडेट आता है, हम उसके बारे में फिर सेपरेट वीडियो बनाएंगे। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे जो जो पूर्व सैन्य नर्स है, उनको जो है सरकारी रोज़गार के लिए पूर्व सैनिक माना जाता है। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का ये फैसला है। कोर्ट का एक बड़ा फैसला है इसमें। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने यह स्पष्ट कर दिया है कि एक पूर्व सैन्य नर्सिंग अधिकारी को पंजाब पूर्व सैनिक भर्ती नियम 1982 के संदर्भ में पूर्व सैनिक की परिभाषा में शामिल किया जाएगा, यानी कि उनको अब पूर्व सैनिक का दर्जा दिया जाएगा। जहाँ पे MNS को जो है अभी इक्वल MSP दस हज़ार आठ सौ मिल रही है, अब एक बड़ी खबर है जिसमें कि उनको जो है पूर्व सैनिक की जो है परिभाषा में शामिल किया जाएगा। एक सैन्य नर्सिंग अधिकारी जो सैन्य नर्सिंग सेवा अध्यादेश 1943 के तहत शासित था, को पाँच साल की अवधि के लिए शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए नियुक्त किया गया था। बाद में उन्होंने पंजाब राज्य सिविल संयुक्त परीक्षा प्रयोग करके आवेदन किया तो उनकी उम्मीदवारी अस्वीकार कर दी गई थी। लेकिन अब दोस्तों क्या है कि उनकी नियुक्ति अध्यादेश के तहत की गई है और सेवा सेना अधिनियम 1950 द्वारा शासित होती है। तो दोस्तों ये जो है अब पूर्व सैन्य नर्सों को भी जो है पूर्व सैनिक का दर्जा दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जो MNS हैं उनको जो है एक्स सर्विसमैन का दर्जा मिलना चाहिए। अभी एक बहुत बड़ा जो है लेटर भी जारी किया गया और अगर आप बात करें तो न्यूज़पेपर में भी इसका आया है और न्यूज़पेपर के आर्टिकल की बात करें तो एक्स सर्विसमैन जैसा दर्जा चाहती हैं MNS अधिकारी, पीएम नरेंद्र मोदी से लगाई गुहार। और दोस्तों जो है प्राइम मिनिस्टर से जो है इसके लिए रिक्वेस्ट भेजा गया है कि उनको जो है <clears throat> एक्स सर्विसमैन का दर्जा मिलना चाहिए। और इसमें साफ लिखा है दोस्तों कि सर्विस से रिटायर हो चुकी नर्सिंग अधिकारियों ने राष्ट्रपति और पीएम नरेंद्र मोदी से अपने अधिकार के लिए गुहार लगाई है। पूर्व सैन्य नर्सिंग अधिकारियों की मांग है कि उन्हें भी रिटायरमेंट के बाद पूर्व सैनिक यानी कि एक्स सर्विसमैन का दर्जा मिले, जिससे वो रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली सुविधाओं का लाभ ले। अभी तक उनको जो है पूर्व सैनिक का दर्जा नहीं मिल रहा, लेकिन अब उन्होंने रिक्वेस्ट किया है। जहाँ तक बात है इक्वल MSP की, वो उनको दस हज़ार आठ सौ मिलता है, लेकिन अब वो पूर्व सैनिक के दर्जे के लिए भी जो उन्होंने लेटर लिखा है, सरकार नहीं दे रही पूर्व सैनिक का दर्जा। पूर्व MNS अधिकारी कल्याण संघ इनके ने मीडिया से कहा कि सरकार पूर्व MNS अधिकारियों को पूर्व सैनिक का दर्जा देने से लगातार इनकार कर रही है और पूर्व MNS अधिकारी की सर्विस रिटायर हो चुकी, कहा कि ये एक कड़वा सच है कि MNS अधिकारियों को जो है एक्स सर्विसमैन का दर्जा नहीं दिया जा रहा। और दोस्तों इसी को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने जो है सरकार से गुहार लगाई है कि उनको जो है एक्स सर्विसमैन का दर्जा मिलना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अभी <clears throat> MACP का जो है, जैसे आप जानते हैं कि MACP का बेनिफिट मिलना शुरू हो गया है और MACP में जो हवलदार की जो पेंशन है वो इक्कीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये फिक्स हुई है और अगर हम बात करें नायक की तो वो है इक्कीस हज़ार दो सौ। तो अगर आप MSCP आप एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर चेक करें कि आपको जो आपकी पेंशन जो फिक्स हुई है इसके, इससे कम नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम है तो दोस्तों आप एक बार जो रिकॉर्ड ऑफिस से बात कर सकते हैं। और ये भी कंडीशन पर डिपेंड करता है दोस्तों कितने साल का क्या है। तो सबसे पहली चीज़ ये कि आप MSCP की एलिजिबिलिटी चेक कीजिए और उसके बाद से अगर आपको लगता है कि आपको MSCP नहीं मिला हुआ है तो उसके बाद से आप अपना जो है केस पुटअप कर सकते हैं जिससे कि आपको MSCP का बेनिफिट मिल सके। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, pensioners के लिए और MNS को लेकर भी बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.